Hello Dosto, मैं राहुल और मेरे पास है Samsung Galaxy F14 5G और आज के शुरू में इसके फीचर्स के बारे में बात करूंगा। इस फोन में जहां हमें आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 13 देखने को मिलता है, जहां पर काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं। इवन यहां पर जो है सैमसंग का खुद का कस्टम स्किन दिया गया है वन you आई 5.1 और साथ साथ ये जो है नॉक्स सिक्योरिटी को भी सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, तो ये वीडियो आप एंड तक देख लीजिएगा, जिससे आपको मिल जाएगा इस फोन में क्या-क्या फीचर दिया गया है और आप इस फोन को जो है बड़े आराम से इस्तेमाल कर पाएगा। तो ये वीडियो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया अपलोड का आपकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिएगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go. So friends, शुरुआत करते हैं सबसे पहले फीचर से। तो आप चाहे तो इसके होम स्क्रीन को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप राइट की तरफ स्वाइप कीजिएगा तो यहाँ पर एक गूगल पेज देखने को मिल जाता है। आप चाहे तो इसे हटा सकते हैं। कैसे, मैं आपको बताऊंगा। पहले जो और भी फीचर्स बता देते हैं। आपको डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है और नीचे की तरफ आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको जो है वॉलपेपर, थीम, विजिट्स और सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। वॉलपेपर में वॉलपेपर वगैरह चेंज कर सकते हैं। थीम में जाइएगा तो ये रीडायरेक्ट कर देता है आपको थीम एप्लीकेशन में। जैसे आप थीम एप्लीकेशन में आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो है थीम देखने को मिल जाते हैं। कुछ पेड होते हैं, कुछ फ्री होते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है उन्हें डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। वॉलपेपर वगैरह भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। काफ़ी सारे आपको वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं, कुछ फ्री है, कुछ पेड है। आइकॉन यहाँ पर जो है चेंज कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पर काफ़ी सारे आपको जो है अलग-अलग तरीके का आइकॉन्स भी देखने को मिल जाता है कस्टमाइजेशन के लिए। बाकी मेन्यू पे आइएगा तो यहाँ पर जो भी आपने डाउनलोड किया होगा वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इवन यहाँ पर पेमेंट मेथड भी आपको जो है देखने को मिलता है और वाउचर और गिफ्ट कार्ड वगैरह भी इसमें अवेलेबल देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप जो थीम वगैरह ये सब जो है बड़े आराम से चेंज कर पाइएगा। यही नहीं, विजिट सेक्शन में आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे शॉर्टकट विजिट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि एंड्रॉइड 13 में है। जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे उन्हें आप होम स्क्रीन में लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक विजिट्स लगा हुआ है जहाँ पर ऐड वगैरह आ रहा है, तो कुछ इस तरीके से विजिट्स वगैरह आप लगा सकते हैं। सेटिंग्स पे चलते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर होम स्क्रीन लेआउट देखने को मिल जाता है, जिसे आप चेंज कर सकते हैं। आप स्क्रीन ओनली रखना चाहते हैं तो सिर्फ स्क्रीन में आपको सारा एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। ऐप ड्रॉयर चाहते हैं तो ऐप ड्रॉयर यहाँ पर जो है बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड रहता है। होम स्क्रीन ग्रिल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके से चार एप्लीकेशन, इस तरीके से पांच एप्लीकेशन, या फिर आप यहाँ पर जो है चार छः कर सकते हैं, पाँच पाँच कर सकते हैं, पाँच छः कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर पाएगा। ऐप का भी वही सेम है, यहाँ पर जो आपको ऐप में देखने को मिल जाता है ऐप ड्रॉयर में, उसमें भी आप जो अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर पाइएगा। फोल्डर में यहाँ पर जो है फोल्डर आप कितना रखना चाहते हैं, इस तरीके से चार तीन, तो वो आप यहाँ पर फोल्डर का कर पाइएगा। डिस्कवर यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर फॉर एग्जांपल आप जो यहाँ पर देखिएगा ऐप ड्रॉयर में डिस्कवर का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आपको एड्स वगैरह कुछ शो होता है। तो अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है डिसेबल कर दीजिएगा और ये देखिए आपका जो डिस्कवर वाला ऑप्शन है वो हट गया। मतलब जितने भी ऐड वगैरह है ना वो आप जनरली यहाँ से हटा सकते हैं। उसके बाद हमें सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो गूगल डिस्कवर जो कि आपको स्वाइप करते ही आता था, इसको आप डिसेबल कर दीजिए और अब देखिए यहाँ पर जो है ये शो नहीं होगा। तो इस तरीके से आप जो है उस गूगल पेज को हटा सकते हैं। देन हमें यहाँ पर जो है मीडिया वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप जो है show app screen on button का देखने को मिल जाता है। तो अगर आप जो है ऐप बटन देखना चाहते हैं, मतलब यहाँ पर जो है इस तरीके का ऐप बटन आपको शो हो जाएगा। ये देखिए ऐप ड्रॉयर का ये बटन आपको शो हो जाता है। तो आपको अगर इसे एनेबल करना है तो कर सकते हैं, अदरवाइज डिसेबल रखिए और नॉर्मल ऐसे जो है ऐप ड्रॉयर तो ओपन हो ही जाता है। देन हमें यहाँ पर जो है लॉक होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। होम स्क्रीन लेआउट लॉक यानी कि यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन को आप जो है कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, बट जैसे ही आप यहाँ पर जो है लॉक कर देते हैं, आप जो है कोई भी एप्लीकेशन किसी चीज़ को भी जो है अपनी जगह से मूव नहीं कर पाएगा। ये देखिए यहाँ पर जो है कहीं पर भी आप मूव करने की कोशिश करेंगे तो ये मूव नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से आप जो है होम स्क्रीन लेआउट को लॉक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है add new app home screen, तो इसे एनेबल कर दिया, जो भी प्ले स्टोर से आप डाउनलोड वगैरह ऐप कीजिएगा वो होम स्क्रीन में आपका आ जाएगा। यहाँ पर जो है ऐप आइकॉन बैजेस वगैरह है, आपको डॉटेड्स चाहिए, नंबर चाहिए, या फिर आपको जो है बैचेस नहीं चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन में नोटिफिकेशन वगैरह आता है ना तो एक डॉट शो हो जाता है या फिर one number two number show होता है, तो आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं एप्लीकेशन वगैरह को होम स्क्रीन से। बट यहाँ पर जो है आपको यहीं पर ही आकर जो है उन्हें अनहाइड करना पड़ेगा। जैसे कि डीआरएम को मैं हाइड कर देता हूँ, यहाँ पर डन करता हूँ और होम स्क्रीन में जो है डीआरएम कहीं पर भी दिखेगा नहीं। मुझे अगर देखना हो तो यहाँ पर सेटिंग्स पे आकर फिर से मुझे यहाँ पर जो है आना पड़ेगा अपने हाइड ऐप के ऑप्शन में, इसे जो है डिसेबल करना है, डन करना है, उसके बाद फिर मैं जो है इस वाले ऑप्शन को देख पाऊंगा। अदरवाइज ये जो है डिसेबल रहेगा, हाइड रहेगा। तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन दिया गया है। बाकी ऐप आइकॉन बैजेस वगैरह ये सब मैंने बता ही दिया था। स्वाइप डाउन नोटिफिकेशन पैनल ये जो है बाय डिफॉल्ट एनेबल रहता है। यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से आप नोटिफिकेशन पैनल को जो है स्वाइप डाउन कर सकते हो होम स्क्रीन से ही। बाकी यहाँ पर जो है नीचे की तरफ आपको रोटेट लैंडस्केप मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर होम स्क्रीन को आप जो है इस तरीके से रोटेट कर पाएगा और एज अ टैबलेट भी जो है आप इसे यूज़ कर पाएगा। मतलब जैसे टैबलेट को यूज़ नहीं किया जाता है वैसे ही जो है आप इसको यूज़ कर पाइएगा। नेक्स्ट वीक बात करें तो इस फोन में आपको काफ़ी सारे एडवांस फीचर देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, स्क्रॉल डाउन करके सीधा नीचे की तरफ आपको एडवांस फीचर के ऑप्शन में आ जाना है। और यहाँ पर सबसे पहले जो है लैब का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आपको जो है multi window app, popup view, split screen, ये सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। कैसे आपको इन्हें एनेबल करना है, प्ले स्टोर को मैंने ओपन किया फॉर एग्जाम्पल और यहाँ पर प्ले स्टोर के आइकन पे क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पर जो है ऐप इन्फो तो देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन आप क्लिक करके जो है कुछ इस तरीके से स्प्लिट स्क्रीन कर सकते हैं और कोई एप्लीकेशन वगैरह यहाँ से जो है आप ऐड वगैरह कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने फेसबुक को ऐड कर दिया।
बाकी आपको जो है स्वाइप अप करना है तो स्वाइप अप कर सकते हैं, एग्जिट करना है तो कुछ इस तरीके से आप जो है फुल अप या फिर फुल डाउन करके एग्जिट कर पाइएगा। यही नहीं, यहाँ पर आप देखिएगा तो आपको पॉपअप व्यू का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके से आपका पॉपअप व्यू हो जाता है और यहाँ पर मिनिमाइज करना है मिनिमाइज कर सकते हैं, अदरवाइज फुल स्क्रीन करना है इसको क्लिक करके फुल स्क्रीन, अदरवाइज यहाँ पर जो है कट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आप जो है लैब्स वगैरह में इन्हें इनेबल करके इनका मज़ा उठा पाइएगा। देन हमें साइड की का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साइड की यहाँ पर जो साइड पावर बटन है इनको जो है डबल बार प्रेस करके जो ऑप्शन आप रखना चाहते हैं, कैमरा बाय डिफॉल्ट रहता है, आप चाहें तो कोई एप्लीकेशन को और भी ऐड कर पाइएगा, मतलब यहाँ पर कैमरा को हटाकर किसी और एप्लीकेशन को जो है लगा पाइएगा। देन हमें मोशन एंड जेस्चर्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि लिफ्ट टू वेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उठाते ही यहाँ पर जो है फोन वेक हो जाएगा। Double tap to screen on का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल करके लॉक स्क्रीन में डबल टैप करते ही यहाँ पर जो है स्क्रीन ऑन हो जाता है। Double tap to screen off का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है। यहाँ पर जो है होम स्क्रीन में डबल टैप करते ही ये जो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। देन हमें देखने को मिल जाता है कीप स्क्रीन ऑन, तो यहाँ पर ये जो है ऑनेबल करने पर आप जो है फ़ोन को जब तक अपने चेहरे के सामने लेकर रखिएगा तब तक आपका स्क्रीन ऑन रहेगा, ऑफ नहीं होगा। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है अलर्ट फ़ोन पिकअप का ऑप्शन, तो यहाँ पर आप जो है फ़ोन को जैसे ही उठाएंगे तो मैसेज वगैरह अगर आपके फ़ोन में आया होगा तो वाइब्रेशन आपके फ़ोन में जो है फील होगा, अलर्ट देगा एक। उसके बाद टर्न ओवर टू म्यूट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कॉल वगैरह आएगा तो टर्न ओवर कीजिए, म्यूट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। पिकअप फ़ोन कॉल, जैसे ही आप जो है फ़ोन को अपने कानों के सामने लीजिएगा ऑटोमेटिकली ये फ़ोन को जो है पिकअप कर लेगा। फिंगरप्रिंट सेंसर जेसस दिया गया, इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट सेंसर के जरिए आप जो है नोटिफिकेशन पैनल को जो है नीचे की तरफ ला सकते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन पैनल को जो है आप नीचे की तरफ ला पाइएगा। तो ये बढ़िया भी ऑप्शन दिया गया, आप चाहें तो इसको एनेबल कर पाएगा। वन हैंड मोड आप सभी जानते ही होंगे। स्क्रीनशॉट यहाँ पर जो है थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट तो अवेलेबल नहीं है, बट आप जो है वॉल्यूम डाउन और पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके जो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और यहाँ पर आप जो है एडिट वगैरह करना है, क्रॉप वगैरह करना है, ये सब आपको यहाँ पर जो है मिल जाता है, तो आप कर पाइएगा। और यही नहीं, आप स्क्रीनशॉट में जाकर जो है अपने अकॉर्डिंग जो है फॉर्मेट वगैरह को चेंज करना है, पीएनजी रखना है या फिर स्क्रीनशॉट का यहाँ पर क्या क्या अलाउ, कौन से फाइल में अलाउ करना है, वो सब आप अपने अकॉर्डिंग जो है सेट कर पाइएगा। बाकी यहाँ पर जो है शेयरिंग वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, गेम लॉन्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डुअल मैसेंजर का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आप जो है एट ए टाइम दो जो है फेसबुक या फिर स्नैपचैट या फिर व्हाट्सएप सोशल मीडिया एप्लीकेशन के क्लोन जो है यहाँ पर कर पाइएगा। नेक्स्ट फीचर बात करें, अगर आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं तो यहाँ पर जो है आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है, नोटिफिकेशन शॉर्टकट देखने को मिलता है, बट ब्राइटनेस देखने को नहीं मिलता है। आप दोबारा नीचे कीजिएगा देन आपको ब्राइटनेस देखने को मिलता है। कभी कभार जो है ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने में इशू होता है, तो कैसे आप जो है ब्राइटनेस को ऊपर ला सकते हैं, सिंपल है, आपको जो है डबल बार जो है नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करना है, इस थ्री बटन पे क्लिक करना है, क्विक लेआउट पैनल पे चल जाना है और यहाँ पर आपको जो है ब्राइटनेस कंट्रोल के ऑप्शन को शो ऑलवेज कर देना है। डन कीजिए, अब यहाँ पर देखिएगा आपको जो ब्राइटनेस है वो ऊपर ही देखने को मिल जाता है, आपको डबल बार जो है नीचे करने का ज़रूरत नहीं है। इवन यहाँ पर जो शॉर्टकट वगैरह देखने को मिलता है, यहाँ पर काफ़ी सारे शॉर्टकट आपको जो है देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि क्विक शेयर हो गया, नियर बाई शेयर हो गया, और यहाँ पर जो है आई कंफर्ट वगैरह हो गया। और भी चाहे तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, आप ऐड पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं या फिर थ्री डॉट पे क्लिक करके एडिट पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे माइक्रोफोन एक्सेस वगैरह, साउंड यहाँ पर हो गया, एक्स्ट्रा डिम हो गया, हाई टेक्स्ट फ्रंट हो गया, कलर वगैरह हो गया, अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड हो गया, call and text other service kid support में हो गया, पावर प्रोटेक्शन हो गया, ये सब आपको जो है डॉल्बी एटमॉस, ये सब प्रोटेक्शन शॉर्टकट आपको देखने को मिल जाते हैं। और इवन यही नहीं, जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करेंगे अगर उसके कुछ शॉर्टकट वगैरह रहते हैं नोटिफिकेशन पैनल के लिए, तो वो डायरेक्टली यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल जाता है। आपको बस यहाँ से जो है एडिट करके उसको शॉर्टकट में लाना पड़ेगा। इवन इसमें आपको एक कमाल का किड मोड देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है कहीं पे भी आपको ये सेटिंग्स में देखने को नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ और सिर्फ शॉर्टकट पैनल में देखने को मिलेगा। इसका ये नोटिफिकेशन शॉर्टकट है ना, इसी में देखने को मिल जाता है। आपको इस पर क्लिक करके एडिट बटन पे क्लिक करना है और देन आपको यहाँ पर जो है खोजना है। ये देखिए यहाँ पर जो किड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इसको सिंपली आपको ड्रैग डाउन करके यहाँ पर लाना है, डन करना है। डन करने के बाद अब जैसे ही आप किड मोड को क्लिक कीजिएगा, Samsung kid application pre install होता है बट वो हाइड रहता है और आपको अलाउ वगैरह दे देना है, नोटिफिकेशन वगैरह अलग अलाउ देना है। अब यहाँ पर जो आप बच्चों को कुछ जो डाउनलोड करके दे सकते हैं, यहाँ पर माई गैलरी वगैरह बच्चों के लिए सिर्फ रहेगा। और पेरेंटल कंट्रोल में जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो है अपना पासवर्ड देना है, पासवर्ड देने के बाद अलाउ वगैरह देना है। उसके बाद आप यहाँ पर जो है कौन सा एप्लीकेशन अलाउ करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर ऐप है, ऐप पे जाकर आप यहाँ पर जो है ऐड कर सकते हैं। ऐड पे क्लिक करके ओके कीजिए, जो भी गेम्स वगैरह आप ऐड करना चाहते हैं ऐड कीजिए, ऐड कर दीजिए, वो गेम ऐड हो जाएगा। देन आप यहाँ पर सेव कर पाइएगा। बाकी यहाँ पर कितना टाइम वगैरह अलाउ देना है, लिमिट रखना है कि नहीं, कोई कॉन्टैक्ट वगैरह, मीडिया वगैरह, म्यूजिक वगैरह, ये सब आप देख पाएंगे। और यहाँ पर आपको जो है फ्रिक्वेंसी वगैरह, बेड टाइम वगैरह, ये सारे सेटिंग्स आपको पेरेंटल कंट्रोल में देखने को मिल जाएंगे। और भी जो है यहाँ पर कंट्रोल वगैरह दिया गया है। और जो भी नए आप जो एप्लीकेशन ऐड करेंगे वो एज अ गिफ्ट के तौर पे यहाँ पर देखने को मिलेगा, मतलब बच्चा भी एक्साइटेड रहेगा, ये गिफ्ट के तौर पे आया हुआ है। और बच्चा जो है किड मोड पे जो है ना ही नोटिफिकेशन पैनल को नीचे कर पाएगा, ना ही यहाँ पर जो एग्जिट हो पाएगा। अगर वो एग्जिट भी होना चाहता है ना तो बिना पासवर्ड के जो है एग्जिट नहीं हो पाएगा। अगर वो पासवर्ड जानता है तो ही एग्जिट हो पाएगा, नहीं जानता है तो वो एग्जिट नहीं हो पाएगा, वो किड मोड पे ही रहेगा। और जिससे आपके सारे एप्लीकेशन वगैरह और यहाँ पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट वगैरह है वो जो है सेफ रहेगा। नेक्स्ट फीचर बात करें, अगर आप जो है इसके कैमरा एप्लीकेशन से पोर्ट्रेट फोटोज वगैरह कैप्चर किए हुए हैं और बाद में आपको जो है बैकग्राउंड ब्लर वगैरह जो है कम या फिर ज़्यादा करना है तो ये आप कर सकते हैं, या फिर जो है क्लिक करते टाइम कर सकते हैं। ये देखिए क्लिक करते टाइम आप इसको कम ज़्यादा कर दीजिए उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बैकग्राउंड कम ज़्यादा हो जाएगा और ये फ्रंट कैमरा में भी वर्क करता है। और अगर आपने क्लिक भी कर लिया है ना तो भी आप जो है बैकग्राउंड ब्लर को कम ज़्यादा कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, काफ़ी सारे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा गैलरी में। गैलरी में आने के बाद कैमरा सेक्शन में आना है और जो भी आपने पोर्ट्रेट शॉट वगैरह लिया होगा, जैसे कि मैंने इसे फ्रंट कैमरा से लिया है और इसे मैंने रियर कैमरा से लिया है, दोनों में ही आपको जो है चेंज बैकग्राउंड का फीचर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं रियर कैमरा का करता हूँ चेंज बैकग्राउंड इफेक्ट, इस पर जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे इफेक्ट तो देखने को मिल जाते हैं। ये देखिए काफ़ी सारे आपको इफेक्ट देखने को मिलते हैं और इवन यहाँ पर जो है आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं बैकग्राउंड को। ये देखिए बैकग्राउंड को आप अपने अकॉर्डिंग जो है कम ज़्यादा कर पाइएगा। मैं नज़दीक से दिखाता हूँ यहाँ पर, अब आप जो है ध्यान से देख पाइएगा। मैं यहाँ पर जो है बैकग्राउंड को कम कर रहा हूँ तो देखिए कम हो गया बिल्कुल ही, और यहाँ पर जो है मैं ज़्यादा कर रहा हूँ, जिस अकॉर्डिंग जैसा आप चाहते हैं वैसा आप कर पाइएगा। और बाकी यहाँ पर जो है आप कुछ इस तरीके से बैकग्राउंड को अपने अकॉर्डिंग जो है चेंज कर पाएगा, जो कि काफ़ी बढ़िया फीचर यहाँ पर देखने को मिलता है। बाकी अप्लाई कर दीजिएगा और ये जो है सेव हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर बात करें, अगर आप यहाँ पर जो है नेविगेशन बार को एज अ जेसस इस्तेमाल करना चाहते हैं या फिर लेफ्ट राइट करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सिंपली जो है इसके सेटिंग्स ऑप्शन में। उसके बाद स्क्रोल डाउन करके आपको जो है डिस्प्ले के ऑप्शन में आ जाना है। डिस्प्ले के ऑप्शन में आएगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप डार्क मोड कर सकते हैं और इवन यही नहीं, डार्क मोड में आप चाहें तो शेड्यूल भी लगा सकते हैं, ब्राइटनेस कम ज़्यादा, ऑटो ब्राइटनेस एनेबल डिसेबल, साथ साथ आपको यहाँ पर मोशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे कि हमें जो है 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले दिया जाता है इस फोन में, तो आप चाहें तो यहाँ पर स्टैंडर्ड 60 हर्ट्ज रख सकते हैं या फिर यहाँ पर जो ऑटो पे कर सकते हैं, ये ऑटोमेटिकली जो है 90 हर्ट्ज और 60 हर्ट्ज में स्विच होता रहेगा। तो आप चाहे तो 60 हर्ट्ज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देन हमें आई कंफर्ट शील्ड ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि ब्राउनिश सा हो जाता है। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, शेड्यूल भी लगा सकते हैं। ये जो है वेबसाइट रीडिंग वगैरह में काफ़ी काम में आता है, क्योंकि कभी कभार जो है वेबसाइट रीड करते हैं हम लोग रात में अंधेरे में फ़ोन को लेकर जो है नींद लेते समय, तो आंखों में जलन या फिर चुभन होता है, तब ये काम में आ सकता है। नेक्स्ट हमें फ्रंट साइज़ यहाँ पर जो है स्टाइल वगैरह चेंज करने का और साइज़ बड़ा करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको कुछ स्टाइल दिया गया है, कुछ आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको जो है सैमसंग के अकाउंट में लॉगिन होना पड़ेगा। देन यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जो है स्टाइल वगैरह देखने को मिल जाएंगे फ्रंट के। स्क्रीन जूम कर सकते हैं, यहाँ पर जो है मैंने जूम ऑलरेडी करके रखा है क्योंकि जिससे आपको दिखे। फुल स्क्रीन ऐप यहाँ पर अलाउ दे सकते हैं, जो ऐप अलाउ नहीं ले रहा है, जैसे देख पा रहे हैं कुछ ऐप अलाउ नहीं ले रहा है, तो यहाँ से आप जो है उन्हें टॉगल करके अलाउ दे सकते हैं। कैमरा लेआउट यहाँ पर आप देखिएगा तो कैमरा लेआउट यहाँ पर जो है आपको क्या रखना है, किस में जो है क्या है, सब में ऑटो लगा हुआ है। अगर आपको किसी का कैमरा जो है लेआउट ऐसे पसंद नहीं है, गेमिंग वगैरह खास करके यहाँ पर टच वगैरह में प्रॉब्लम होता है, तो आप जो है इसको नॉर्मली स्विच कर सकते हैं कटआउट में। तो यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से कटआउट होके जो है आपको डिस्प्ले शो होगा और आपको गेमिंग खेलने में प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगा। देन हमें स्क्रीन टाइम आउट का देखने को मिल जाता है, एच पैनल्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल करते हैं। यहाँ पर जो है हमें साइड में एक एच पैनल देखने को मिल जाता है, ये देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर कुछ शॉर्टकट वगैरह हमें देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कैलकुलेटर हो गया, आप चाहें तो यहाँ पर ऐड भी कर सकते हैं और डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करके जो है आप सारे एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाएगा। तो ये शॉर्टकट एक तरह से हो गया। बाकी एडिट पे क्लिक करके आप किसी भी एप्लीकेशन को यहाँ पर जो है रख सकते हैं। और मैं अगर इसे डिसेबल कर देता हूँ तो ये डिसेबल हो जाता है। नेविगेशन बार, जैसे कि मैंने बोला यहाँ पर जो नेविगेशन बार है उसे आप कैसे चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए आप लेफ्ट राइट तो कर ही सकते हैं, साथ साथ अगर आपको जेसस चाहिए तो यहाँ पर जो है जेसस को सिलेक्ट कीजिए और ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है जेसस आपका हो जाता है। बाकी मोर ऑप्शन पे जाकर आप यहाँ पर जो है अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कौन सा कौन सा जेसस किस हिसाब से जो है सेंसिटिव वगैरह काम कर रहा है। और आप अगर जो है हाइड वगैरह करना चाहते हैं कीबोर्ड को तो कुछ इस तरीके से आप जो है हाइड वगैरह भी कर सकते हैं, हिंट वगैरह आपका कीबोर्ड वगैरह जो है हाइड हो जाएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पर बटन या फिर जेसस, जिसको भी आपको जो कंफर्टेबल लगता है वो आप सेलेक्ट कर पाइएगा। उसके बाद हमें एक्सीडेंटल टच प्रोटेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कभी कभार हमारा जो फ़ोन पॉकेट में रहता है और एक्सीडेंटली टच हो जाता है, तो इसको एनेबल करने पे क्या होता है ना, ये देखिए फ़ोन जो है पॉकेट में है और मैं अगर टच कर देता हूँ और यहाँ पर जो है एक्सीडेंटल टच नहीं होगा। ये देखिए यहाँ पर जो है एक्सीडेंटल टच प्रोटेक्शन एनेबल है, टच नहीं होगा, किसी बुक को भी जो अनवांटेड कॉल वगैरह नहीं जाएगा। उसके बाद टच सेंसिटिविटी, मतलब अगर आप यहाँ पर जो है ग्लास वगैरह लगाते हैं फ़ोन में और सेंसिटिविटी कम हो जाता है तो आप इसको एनेबल कर दीजिएगा, जिससे आपका टच सेंसिटिविटी और भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और भी स्मूथ तरीके से आप जो है फ़ोन को यूज़ कर पाएगा। स्क्रीन सेवर वगैरह ये उतना खास काम नहीं करता और ये सब बेकार ही है। नेक्स्ट फीचर बात करें तो इस फोन में आपको डायरेक्ट वीडियो कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यही नहीं, इस फोन में जो आपको सैमसंग का डायलर दिया गया है तो आप यहाँ पर कॉल रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, सामने वाले को पता नहीं चलेगा जब आपने कॉल रिकॉर्ड वगैरह किया है। सेटिंग्स पे जाकर आप जो है यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग में जाकर ऑटो को भी एनेबल कर सकते हैं या फिर जो है सेलेक्टेड नंबर को भी एनेबल कर पाइएगा और ये सब कुछ सेव हो जाएगा। साथ साथ यहाँ पर कॉल के बैकग्राउंड को भी आप चाहे तो चेंज कर सकते हैं। काफ़ी सारे यहाँ पर जो है बैकग्राउंड वगैरह आप खुद का वीडियो वगैरह बनाकर जो है इस तरह का बैकग्राउंड वगैरह लगा पाइएगा। तो काफ़ी सारे यहाँ पर जो है बैकग्राउंड वगैरह चेंज करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। कॉलर ट्यून, रिंगटोन ये सब कर सकते हैं। आंसर यहाँ पर जो है अलर्ट वगैरह इसको जो है आप एनेबल कर पाएगा। क्विक डिटेक्ट मैसेज वगैरह में आप जो है कुछ मैसेज वगैरह सेव करके रखा पाइएगा। कॉलिंग पॉपअप, अगर आपको जो है इस तरह का स्मॉल पॉपअप चाहिए, फुल चाहिए या फिर यहाँ पर मिनी पॉपअप चाहिए तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है सेट कर सकते हैं। मिनी पॉपअप काफ़ी सही रहता है कॉल वगैरह आने पर। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग जो है देख सकते हैं कौन सा पॉपअप आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है कुछ अदर कॉल सेटिंग्स वगैरह ये सब हमें देखने को मिल जाता है, कुछ इस तरीके के। तो ये सारे आपको सेटिंग्स जनरली कॉल्स में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट फीचर बात करें तो इस फोन में आपको काफ़ी सारे प्रीलोडेड एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है, जिसके लिए आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। ऐप ड्रॉयर में है और यहाँ पर जो है सैमसंग पे आ जाइए, आपको देखिए यहाँ पर काफ़ी कुछ देखने को मिल जाता है। सैमसंग शॉप वगैरह, यहाँ पर हेल्थ वगैरह देखने को मिल जाता है, वेयरेबल देखने को मिल जाता है।
एआर कंटेंट जोन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप काफ़ी कुछ क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो है एआर स्टूडियो इमोजी वगैरह क्रिएट कर पाएंगे। यहाँ पर काफ़ी सारे इमोजी, ये देखिए मैंने खुद का अवतार किया हुआ है, स्टिकर वगैरह यहाँ पर जो है आपको काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं। ये देखिए आपको डाउनलोड करके आप जो है किसी को भी सेंड कर सकते हैं। इवन यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन के लिए आप जो है कुछ इस तरीके के कंटेंट, वीडियो वगैरह के लिए, वीडियो कॉल के लिए क्रिएटिव, ये सब जो है आप यहाँ पर कर पाइएगा। ए आर यहाँ पर जो है इमोजी स्टिकर वगैरह देखने को मिल जाता है ये, और बाकी यहाँ पर डिको पिक देखने को मिल जाता है। इसको जो है डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर जो है आप कुछ हवे में जो है पिक वगैरह ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल का ये एप्लीकेशन दिया गया है। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने का जरूरत नहीं है। सैमसंग टीवी प्लस देखने को मिल जाता है, एफएम रेडियो इनबिल्ट देखने को मिल जाता है, स्मार्ट स्विच का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है पुराने डिवाइस से जो है डेटा वगैरह को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई पुराना सैमसंग का डिवाइस है, वहाँ से सारा डेटा जो आप इसमें ले सकते हैं। वॉइस रिकॉर्ड देखने को मिल जाता है। यही नहीं, आपको माइक्रोसॉफ्ट के सारे एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं। आप अगर ऑफिस वगैरह का काम करते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है वन ड्राइव देखने को मिल जाता है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस देखने को मिल जाता है, और ये जो है फ्री फंड में इंस्टॉल रहता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट फीचर बात करें तो इसके लिए सीधा आपको जो है इसके सेटिंग्स ऑप्शन में आ जाना है और यहाँ पर सारे ऑप्शन में आपको कुछ ना कुछ फीचर्स देखने को मिल जाता है। सैमसंग अकाउंट में आप जो है लॉगिन करके काफ़ी कुछ अनलॉक कर पाइएगा, तो आप चाहें तो सैमसंग अकाउंट क्रिएट करके लॉगिन कर पाइएगा। नेक्स्ट हमें देखने में मिलता है कनेक्शन वगैरह, जहाँ पर जो है ब्लूटूथ, वाईफाई, यहाँ पर सिम नेटवर्क वगैरह, ये सारे कनेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। कनेक्टेड डिवाइस यहाँ पर जो है आपको स्मार्ट थिंग देखने को मिल जाता है, गैलेक्सी वेयरेबल देखने को मिल जाता है। साथ साथ आप एंड्रॉयड ऑटो इन सब में जो है कनेक्ट कर पाइएगा। और साथ साथ आपको यहाँ पर जो है मूड्स एंड रूटीन के हिसाब से भी आप जो है कस्टमाइज कर सकते हैं अपने फ़ोन को। ये देखिए स्लीप, थिएटर, ड्राइविंग, कब क्या करना है यहाँ पर आप जो है सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद हमें साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड कस्टमाइज वगैरह, रिंगटोन वगैरह, ये जो आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर पाइएगा। देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन वगैरह का। नोटिफिकेशन में यहाँ पर ऐप नोटिफिकेशन वगैरह को आप अलाउ दे सकते हैं, डिसअलाउ यहाँ से आप डायरेक्टली कर पाइएगा। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन पॉपअप वगैरह देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन में यहाँ पर जो है आपको हाइड वगैरह करना है नोटिफिकेशन को, या फिर यहाँ पर जो है शो नहीं करना है, ये अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जो है एनेबल डिसेबल कर पाइएगा। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन पॉपअप स्टाइल। तो यहाँ पर जो है पॉपअप स्टाइल आपको कैसा चाहिए, नॉर्मल चाहिए या फिर इस तरीके से रिप्लाई वाला चाहिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर पाइएगा। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब, जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है। यहाँ पर कई बार हम लोग फ़ोन को जो है साइलेंट करके अनसाइलेंट करना भूल जाते हैं, तो ये ऑप्शन काफ़ी हेल्प करता है। आप इसे एनेबल करके अपने अकॉर्डिंग जो है टाइमर लगा सकते हैं, कितने बजे आपको जो है साइलेंट करना है, अनसाइलेंट करना है। और इवन यही नहीं, यहाँ पर आप उन पर्सन को अलाउ दे सकते हैं जिन पर्सन का कॉल आपको इंपॉर्टेंट लगता है, जैसे गर्लफ्रेंड हो गया, मम्मी हो गए, पापा हो गए, तो उनको जो है आप अलाउ दे सकते हैं। रात को दो बजे भी अगर वो कॉल करेंगे ना, आपका phone do not disturb mode पे भी रहेगा ना, तो भी आपका फ़ोन रिंग होगा, तो इमरजेंसी कॉल वगैरह जो है आपका छूटेगा नहीं।
तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है do not disturb का सेटिंग्स हर फ़ोन में दिया जाता है और मैं डेफिनेटली इसको जो है आपको रिकमेंडेड करूँगा, इसको डेफिनेटली आप जो है एनेबल करके रख सकते हैं। उसके बाद हमें एडवांस सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको बैटरी परसेंटेज यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन वगैरह आइकॉन वगैरह शो करना है कि नोटिफिकेशन हिस्ट्री, यहाँ पर जो है कन्वर्सेशन, ये सब जो है फ्लोटिंग विंडो, ये आपको जो है नोटिफिकेशन बैजेस वगैरह ये आपको जो है जनरली देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट जो ऑप्शन हमें सेटिंग्स में देखने को मिलता है वह है डिस्प्ले का। इसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। वॉलपेपर एंड स्टाइल देखने को मिल जाता है। वॉलपेपर में वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, बट स्टाइल में आपको काफ़ी कुछ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर कलर पैनल में आप यहाँ पर एनेबल कीजिए और यहाँ पर जो है काफ़ी सारे कलर वगैरह जो है आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं अप्लाई जैसे ही कर देता हूँ और ये जो अप्लाई होते ही कलर वगैरह यहाँ पर जो है चेंज हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लगता है अप्लाई होने में। बाकी ये देखिए कलर वगैरह जो है चेंज हो गया। और यही नहीं, आप यहाँ पर जो है बेसिक कलर अपने अकॉर्डिंग जो है कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर अप्लाई दे सकते हैं और आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है कलर चेंज हो जाएगा। ये देखिए, तो ये काफ़ी बढ़िया यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, आप यहाँ पर जो है इसको एनेबल करके रख सकते हैं। थीम मैंने बता ही दिया था, होम स्क्रीन लेआउट ये सब मैंने जो है आपको दिखाई दिया था। उसके बाद हमें यहाँ पर लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन में यहाँ पर जो है आप चेंज कर सकते हैं, पैटर्न वगैरह यहाँ पर दे सकते हैं। स्मार्ट लॉक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर लॉक स्क्रीन एडिट वगैरह करना है तो आप इस पर क्लिक करके जो है एडिट कर सकते हैं। आपको फॉर एग्जांपल कुछ ऐड करना है या फिर यहाँ से कुछ हटाना है, ये कॉल वगैरह है, ये कैमरा आपको यहाँ नहीं चाहिए, यहाँ पर कोई और चाहिए तो यहाँ पर जो है कुछ और एप्लीकेशन को आप ऐड कर सकते हैं। टाइमर वगैरह को इनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। विजिट्स वगैरह यहाँ पर जो है भी कस्टमाइजेशन है, आपको म्यूज़िक, वेदर, इन सबको जो है आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं आपके लॉक स्क्रीन में। और बाकी लॉक स्क्रीन में यहाँ पर touch and hold to edit का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप चाहें तो ये भी एनेबल कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है रोमिंग क्लॉक, इसको डिसेबल एनेबल कर पाएगा। तो ये सब जो है लॉक स्क्रीन में आपको सेटिंग्स देखने को मिलता है। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में आते हैं तो यहाँ पर आपको जो है lock account, find my phone, app security ये सब देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप ऐप सिक्योरिटी वगैरह, बायोमेट्रिक्स वगैरह यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट वगैरह ये देखने को मिल जाता है। सिक्योर फोल्डर, because इसमें जो है आपको नॉक सिक्योर का सिक्योरिटी मिलता है तो सिक्योर फोल्डर भी यहाँ पर दिया गया है। सिक्योर फोल्डर में आपको जाने के लिए जो है यहाँ पर आपको आपके सैमसंग गैलेक्सी अकाउंट से जो है लॉगिन होना पड़ेगा, देन आप सिक्योर फोल्डर में मज़ा उठा पाएंगे। और सिक्योर फोल्डर में आप अपने जो है कुछ डॉक्यूमेंट या फिर कुछ फाइल्स वगैरह सिक्योर करके रख पाएगा, उसे कोई और एक्सेस नहीं कर पाएगा। प्राइवेट शेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहां पर जो है आप प्राइवेटली शेयर वगैरह कर सकते हैं। और ये भी जो है आपको सैमसंग अकाउंट होल्डर करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर सैमसंग का अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। इंस्टॉल ऐप वगैरह यहाँ से परमिशन वगैरह देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर अदर सिक्योरिटी वगैरह ये सब आपको जो है देखने को मिल जाता है, जैसे कि पिन ऐप यहाँ पर आपको अदर सिक्योरिटी में देखने को मिलता है। ये मेरा फेवरेट ऑप्शन है।
फॉर एग्जांपल यहाँ पर यूट्यूब का आपने ओपन किया, बच्चों को देते हैं यूट्यूब वगैरह करने के लिए, बट वो जो है यहाँ पर यूट्यूब को मिनिमाइज़ करके कुछ और डिलीट कर देते हैं, तो आप यहाँ पर जो है पिन करके दे सकते हैं। ये देखिए पिन दिस ऐप का ऑप्शन आ गया, आप सिलेक्ट कीजिए, पिन हो जाएगा। पिन होने के बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल नीचे नहीं आएगा, कुछ भी नहीं आएगा जब तक आप एग्जिट नहीं कर सकते। इन दोनों को प्रेस करके एग्जिट भी अगर बच्चा कर लेता है ना तो फ़ोन लॉक हो जाता है। जब तक आप अनलॉक नहीं कीजिएगा तब तक यहाँ पर जो है आपका बच्चा जो है सिर्फ बना रहेगा यूट्यूब पे ही। तो ये वाला फीचर काफ़ी बढ़िया है, यहाँ से आप जो है इसको एनेबल कर पाइएगा। देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है location, safety and emergency, account and backup, ये सब बैकअप और अकाउंट रिस्टोर वगैरह यहाँ से आप डायरेक्टली कर सकते हैं। देखिए रिस्टोर वगैरह, बैकअप वगैरह करना है, स्टोरेज वगैरह खाली करना है। गूगल देखने को मिल जाता है। एडवांस फीचर मैंने पहले ही बता दिया था। Digital wellbeing and parental control, जहाँ पर जो है आप देख सकते हैं क्या क्या आपने सारा दिन में क्या क्या यूज़ किया। उसके बाद यहाँ पर हमें बैटरी एंड केयर डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डिवाइस केयर का, जहाँ पर आप देख सकते हैं आपने कितना यूज़ किया हुआ है, इंटरनल स्टोरेज में से कितना आपका फ्री है, साथ साथ आपका रैम कितना फ्री है। और इवन यहाँ पर आप रैम मेमोरी को एक्सटेंड कर सकते हैं। आपके फ़ोन में जो है चार जी बी का रैम है, आप चार जी बी और जो है प्लस कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो दो जी बी मतलब इंटरनल स्टोरेज से और दो जी बी मतलब चार दो छः हो जाएगा, या फिर चार चार आठ आप जो है कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ से। बाकी डिवाइस प्रोटेक्शन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर जो है डिवाइस आपका सही से वर्क कर रहा है कि नहीं, डायरेक्टली यहाँ से आप जो है देख सकते हैं। इसको टर्न ऑन करते ही आपको जो है सैमसंग में जो है लॉगिन करना पड़ेगा। देन यहाँ पर जो है आप डिवाइस के प्रोटेक्शन को देख सकते हैं। सैमसंग के जो है आपको अकाउंट में लॉगिन करना पड़ेगा, उसके बाद आप यहाँ पर जो है देख पाएंगे। बाकी प्रोटेक्शन वगैरह ये जो है कमाल का देता है, तो ये आप देख पाएंगे, इसे आप जो है एनेबल कर सकते हैं। अल्ट्रा डेटा सेविंग मोड वगैरह देखने को मिल जाता है, और ये भी जो है वैसे ही फीचर है। आपको जो है यहाँ पर सैमसंग के जो है अकाउंट में लॉगिन होना पड़ेगा। देन आपका टच सही से वर्क कर रहा है कि नहीं, वाईफाई वर्क कर रहा है कि नहीं, ये जो है वो चेक करेगा। बाकी सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है मैग्नीफिकेशन मोड वगैरह ये सब आपको देखने को मिलता है। देन हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो है ऐप्स वगैरह। ऐप में आएगा तो यहाँ पर आप एप्लीकेशन वगैरह को सिलेक्ट करके डायरेक्टली यहाँ से जो है डिसेबल कर सकते हैं, या फिर आप इसके स्टोरेज पे जाकर जो है क्लियर डेटा क्लियर कैसे कर पाइएगा। तो क्लियर डेटा क्लियर कैसे करने के लिए आपको ऐप्स में आना पड़ेगा। उसके बाद हमें यहाँ पर जो है जनरल मैनेजमेंट वगैरह देखने को मिल जाता है, जहाँ पर जो है आप डेट एंड टाइम अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर जोन चाहिए या फिर नहीं। उसके बाद हमें यहाँ पर जो है कीबोर्ड वगैरह सेटिंग्स वगैरह, ये माउस वगैरह, ट्रैक पैड वगैरह, ये सब जो है देखने को मिल जाता है। रीसेट डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं। एक्सेसिबिलिटी देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी मेन्यू ये सब जो है नॉर्मल आपको देखने को मिलता है। Software update, user manual, remote support, ये सब अबाउट फ़ोन में आप जो है फ़ोन के बारे में जान सकते हैं यहाँ पर क्या क्या है। जैसे कि अगर मैं दिखाऊं तो सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में ये जो है एंड्रॉयड थर्टीन पे चल रहा है, और अगर आपको एंड्रॉयड थर्टीन से थोड़ा बहुत खेलना है तो एंड्रॉयड थर्टीन पे मतलब तेरह बजा लीजिए। उसके बाद आप यहाँ पर जो है प्रेस एंड होल्ड कीजिए, और ये देखिए यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से आपको काफ़ी अच्छे अच्छे जो है यहाँ पर कलरफुल जो है इमोजीज वगैरह देखने को मिल जाता है। और ये जो है वन you आई फाइव पॉइंट वन पे वर्क करता है, जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। बाकी बैटरी इन्फॉर्मेशन वगैरह यहाँ से आप जो है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन सब कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से ले पाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये था Galaxy F14 5G का फीचर वीडियो। होपफुली आपको ये फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता हूँ। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, तो आपके जो भी क्वेरीज है वो नीचे कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली जो है उनका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। बाकी जो है मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए आरजे टेक्निकल्स के साथ।